किस Loan को पहले भुगतान करना है, किसको बाद में करना है, किसको लास्ट में करना है। कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर कर्जा है ना, ऐसे नहीं कि उसकी आय बिल्कुल जीरो है। तो मैं विश्वास के साथ एक बात कहता हूं कि कई क्रेडिटर्स इमोशंस के साथ जुड़े होते हैं, तो इमोशंस के साथ ना जुड़कर आप कर्जे का भुगतान करने में सक्षम बन जाएंगे। अब उसके लिए करना क्या है,
Mettas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
आज हम बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिसको फॉलो करके आप आसानी से कर्ज मुक्त जीवन जी सकते हैं, अपने कर्जों का भुगतान कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, assess your debt. Financial situation को जरूर जानें। आपको सबसे पहले ये असेस करना जरूरी है कि वास्तविकता में आपका कर्जा कितना है। कई बार तो आपके पास एक तरह का कर्ज होता है, लेकिन बहुत सारे लोग जो कर्ज के दलदल में निरंतर धंसते जाते हैं, उनके पास कई तरह के Loan होते हैं, जैसे home loan है, कार Loan है, फिर उसके बाद एजुकेशन Loan है, ठीक है ना, प्रॉपर्टी से संबंधित Loan ले लिया, business loan ले लिया, personal loan ले लिया। और कई Loan जब उनके पास हो जाते हैं तो उनको चुकाने के लिए वो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं और एक समय पर क्रेडिट कार्ड का भुगतान भी ना करने के कारण उनके Loan का बर्डन निरंतर बढ़ता जाता है। ऐसे में व्यक्ति ना बहुत डिप्रेशन से में आ जाता है। तो सबसे पहले आपको एसेस करना है कि आपका Loan कितना है, आपका Loan का अमाउंट क्या है, किस Loan की कितनी ईएमआई है, किस Loan पर रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई है, लो है और लोएस्ट है, ये आपको कैलकुलेट करना है। और उसके बाद ये देखना है कि किस Loan की कितनी ईएमआई है। इसका मतलब सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है जिसमें आप अपने सारे कर्जे का ब्यौरा लिख लें कि कौन से कर्जे का भुगतान किस तरह से और कैसे किया जाना चाहिए। दूसरा, क्रिएट अ बजट। फ्रेंड देखिए, कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर कर्जा है ना, ऐसा नहीं है कि उसकी आय बिल्कुल जीरो है। आय जीरो कभी भी नहीं होती है। जो भी आय आपके पास है ना, उस आय के अनुसार आप एक रियलिस्टिक गोल बनाएं कि मुझे कौन-कौन से कर्जों का पहले भुगतान करना और कौन से का बाद में। इसका तरीका क्या है कि सबसे पहले अपने अननेसेसरी खर्चों को घटाएं। देखें कि कौन-कौन से ऐसे खर्चे हैं जो आप एक्स्ट्रा कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी जो इनकम है वो घट रही है और Loan का भुगतान आप नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद एलोकेट करें ऐसा अमाउंट जिसमें मिनिमम अमाउंट ड्यू पे करने के बाद आपको एक्स्ट्रा, अ, जो चार्जेस हैं वो देने नहीं पड़ते इंटरेस्ट के अलावा। साथ ही साथ डेट की repayment करते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जिस Loan पर रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे हाई है पहले उसका भुगतान करें और उसके बाद उससे कम, उसके बाद उससे कम। कई बार हम ये भी देखते हैं कि ईएमआई जिसकी बहुत बड़ी है, अगर वहां पर मिनिमम अमाउंट ड्यू हम पे कर देते हैं तो वहां पर हमारे पर एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगते, जिसकी वजह से वो Loan का जो अमाउंट है ना वो कुछ एक्सटेंड हो जाता है कुछ दिनों के लिए। और जिसका ईएमआई अमाउंट बहुत छोटा है उसको पे करें ताकि आपके ऊपर किसी भी तरह का एक्स्ट्रा चार्ज ना लगे। उसके बाद प्रायोरिटाइज your debt, अपने कर्जे को ना प्रायोरिटाइज करें कि कौन सा कर्जा पहले भुगतान करना है। हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट वाला जो कर्जा है उसका पहले भुगतान करें। मिनिमम अमाउंट ड्यू जिसका भी है उसको मिनिमम अमाउंट ड्यू पे करके उस Loan को एक तरह से एक्सटेंड कर लें और जिसकी ईएमआई हाई है उस ईएमआई को पहले पे करें। Next, negotiate with creditor. Friends, एक बात कहते हैं ना कि बात करने से ही बात का समाधान निकलता है, इसीलिए ज़रूरी है आपको अपने क्रेडिटर से बात करने की। आप ये देखिए कौन-कौन से क्रेडिटर हैं जो आपसे बात करने के लिए तैयार हैं, उनके सामने एक प्रपोजल रखें कि आप मुझे कोई सेटलमेंट का अमाउंट बताएँ जिसको पे करके मैं Loan फ्री हो जाऊं, या किस तरह से आप मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट घटा सकते हैं, या अमाउंट ऑफ ईएमआई घटा सकते हैं, या रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ साथ ईएमआई घटाने के साथ साथ मेरे Loan को सेटल कर सकते हैं। जब आप ये अपने क्रेडिटर से बात करते हैं ना, तो मैं विश्वास के साथ एक बात कहता हूं कि कई क्रेडिटर्स इस बात को समझकर कि व्यक्ति की मंशा नहीं है पैसा ना भुगतान करने की, बल्कि किसी परिस्थिति के कारण वो ऐसा नहीं कर पा रहा है, तो क्या हम उनकी सपोर्ट करके उसके Loan को खत्म कर सकते हैं, इस बात पर जरूर विकल्प को जरूर ध्यान से देखें। Next, seek professional advice. Friends, ध्यान रखिएगा, हर विषय के विशेषज्ञ होते हैं। दुनिया के सबसे बड़ी समस्या क्या है कि वो विषय के विशेषज्ञ से बात ना करके वो सोचता है कि मेरे बारे में मुझसे बेहतर डिसीजन कोई और कैसे ले सकता है। ये समस्या सामान्यतः हर व्यक्ति के अंदर होती है। तो ध्यान रखिएगा, गाइडेंस लें उन काउंसलर से जो financial planning करते हैं या जो financial planning के अलावा आपकी क्रेडिट काउंसलिंग करते हैं। क्या आपके पास अगर कोई कर्जा है तो उसका भुगतान कैसे किया जाना चाहिए, किस Loan को पहले भुगतान करना है, किसको बाद में करना है, किसको लास्ट में करना है, और क्रिएट डेट मैनेजमेंट प्लान। अपना खुद का एक डेट मैनेजमेंट प्लान बनाएं कि कौन-कौन सा कर्जा मुझे कैसे दूर करना है। उसके बाद explore the way to boost your income. Friends, दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो कर्जे का भुगतान ठीक से हो जाए, दूसरा यदि आपकी आय के स्रोत बढ़ जाए तो भी आप कर्जे का भुगतान करने में सक्षम बन जाएंगे। अब उसके लिए करना क्या है, पार्ट टाइम जॉब करें। अगर आप morning ten to evening five o'clock job कर रहे हैं तो आप क्या एक्स्ट्रा ऐसा काम कर सकते हैं जिससे आपको आने वाली अतिरिक्त इनकम आपके Loan का भुगतान कर पाएगी। उसके बाद फ्रीलांसिंग आप कर सकते हैं। आपने अपने वर्किंग आवर्स के बाद, वर्किंग जॉब के बाद, उसके बाद क्या काम एज ए फ्रीलांसर आप कर सकते हैं उस पर ध्यान दें। क्या एक्सपर्टीज आपके अंदर है, उस एक्सपर्टीज का इस्तेमाल करके और सोर्स ऑफ अर्निंग बढ़ाएं। जब आप सोर्स ऑफ अर्निंग बढ़ाएंगे तो debt-free होने में सबसे बड़ा रोल जो अदा पे करेगा वो करेगा आपका फाइनेंस। उसके बाद सेल अनयूज्ड आइटम। फ्रेंड्स कहते हैं ना कि हर संपत्ति आपके काम की है, पर हर संपत्ति आपको वर्तमान में काम नहीं आ रही है। इसीलिए ये आइडेंटिफाई करें कि अगले तीन वर्षों तक कौन-कौन सी ऐसी संपत्तियां हैं जो आपके वर्तमान में काम आने वाली नहीं है, या इसका एप्रिसिएशन होने वाला नहीं है, या उससे कोई एक्स्ट्रा इनकम आने वाली नहीं है, उनको वाइंड अप करके अपने Loan का भुगतान करें। कई बार मैंने देखा है कि loan high rate of interest पर ले लेते हैं और घर में खुद का गोल्ड पड़ा है, कहते हैं नहीं ये तो हमारा अपना गोल्ड है, इमोशंस के साथ जुड़े होते हैं। तो इमोशंस के साथ ना जुड़कर आपके पास गोल्ड की पावर है, आपके पास प्रॉपर्टी की पावर है, आपके पास एफडी की पावर है, या किस तरह की भी पावर है जिसको आप यूटिलाइज करके आसानी से Loan का भुगतान कर सकते हैं और इंटरेस्ट फ्री जीवन, Loan फ्री जीवन आसानी से जी सकते हैं। तो अपनी उन सभी चीज़ों का त्याग करें और उन चीज़ों को बेचकर अपना Loan को वाइंड अप करें। ओवर टाइम अगर आप कर सकते हैं अपने ऑफिस में, अपने वर्क प्लेस पर, तो उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। एफिलिएट मार्केटिंग करें। आज बहुत सारी कंपनीज और एजेंसीज उनके प्रोडक्ट और उनकी सर्विसेज को सेल करने के लिए एफिलिएट पार्टनर बनाती हैं। एफिलिएट पार्टनर यदि आप किसी कंपनी के बनेंगे तो इंसेंटिव इनकम आपको आने वाली होगी, जो आपको Loan भुगतान करने के लिए एक एक्स्ट्रा अकाउंट हो जाएगा जहां से आप Loan का भुगतान आसानी से कर सकते हैं। एफिलिएट मार्केटिंग के अलावा रेफरल इनकम पर भी काम करना शुरू करें। आज काफ़ी सारी कंपनीज, काफ़ी सारे ब्रांड्स, काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है वो रेफरल मार्केटिंग करती हैं कि आप हमें किसी को रेफर करें और रेफर करने के बाद यदि हमारे पास सेल होती है तो उसका सेल्स इंसेंटिव हम देंगे। ऐसी हमारी company Metas Overseas Limited stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है और हम भी पूरे भारतवर्ष में एसोसिएट पार्टनर बनाते हैं जिनका काम है उनके आसपास लीड जनरेट करना। कहीं भी मकान, घर, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस बन रहा है या रिनोवेशन हो रहा है, उनकी लीड हमें शेयर करना, हमारी सेल्स टीम काम करती है। जैसे सेल होती है तो सेल्स इंसेंटिव उनके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। तो एक तरह से एक्स्ट्रा इनकम जनरेट करने का एक फार्मूला है। अगर हाँ आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो nine two one double zero three triple seven three पर आप अपना नाम भेजें, ऑटो रिप्लाई में जो मैसेज आएगा उसको फॉलो करें, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। उसके बाद बड़ा इंपॉर्टेंट है ये बात ध्यान में रखना कि आपको एक ऐसा डिसिप्लिन मेंटेन करना है जहां आप अपने फाइनेंशियल पावर को निरंतर बढ़ाने पर काम करेंगे, Loan की repayment के लिए एक्सपेंसेस को मेंटेन करने के लिए डिसिप्लिन मेंटेन करेंगे, साथ ही साथ ऐसे विकल्पों पर जरूर काम करेंगे जहां से आय के स्रोत बढ़ाए जा सकते हैं। यदि आप इन कुछ पैरामीटर्स को ध्यान में रखें तो आप आसानी से Loan का repayment कर सकते हैं और कर्ज मुक्त जीवन जी सकते हैं। साथ ही साथ कई बार ऐसा भी देखा गया है कि लोग अपने मान सम्मान, प्रतिष्ठा, ईगो की वजह से अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव, अपने नोन पर्सन से जिन जिनसे उन्हें इंटरेस्ट फ्री Loan मिल सकता है वो लेने में बड़ा हिचकिचाते हैं, शर्माते हैं या हेजिटेट होते हैं। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। यदि आपके फ्रेंड्स में, लिंक्स में, रिलेटिव में, सोशल सर्कल में ऐसे लोग हैं जो आपको इंटरेस्ट फ्री Loan दे सकते हैं तो उनसे वो Loan लें और Loan का भुगतान करें। कम से कम ऐसा ना हो तो कि इंटरेस्ट आपके ऊपर लगातार चढ़ता जा रहा है और जैसे जैसे आपकी आय बढ़ती जाए उनके Loan का भुगतान कर दें। तो ये भी एक आसान तरीका हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आप इंटरेस्ट फ्री Loan के साथ Loan का repayment करते हैं तो Loan का बर्डन आपको कम महसूस होता है, क्योंकि इंटरेस्ट एक एक्स्ट्रा पेमेंट है जो आपने Loan के रूप में नहीं ली थी और आपको भुगतान करना पड़ रहा है। इसीलिए इन विकल्पों पर ज़रूर ध्यान दें और मैं हाथ जोड़कर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, ऐसा कोई डिसीजन ना लें जिससे आपका जीवन खतरे में हो। आप एक बहुमूल्य व्यक्ति हैं अपने परिवार के लिए, अपने नोन पर्सन के लिए, फ्रेंड्स के लिए, रिलेटिव्स के लिए और इस देश के लिए। अपने मान सम्मान और गरिमा को बचाए रखें और आत्मसम्मान पर कभी ठेस ना पड़ने दें। इसीलिए Loan का भुगतान करने के लिए इन स्टेप्स को जरूर फॉलो करें। और इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। जो भी भरसक प्रयास हमारी टीम आपके लिए कर सकती है वो करने का पूरा प्रयास करेगी। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।